मूवी की स्टार्टिंग में हम दो लड़कियों को देखते हैं जो कि एक बड़े रेगिस्तान में बसे 2000 फिट उचे टावर में फसी होती हैं और इनके फोन में नेटवर्क भी नहीं होता जिससे ये किसी की हल्प मांग सके तो कैसे पहुची ये दोनों लड़किया उस टाव कर रही होती हैं इधर डैन को एक छोटी सी केव दिखती है जिसमें वो अपना ग्रिप बनाने के लिए हाट डालता है मगर तभी उसमें से एक पच्छी बाहर आ जाता है और डैन का बैलेंस बिगड़ जाता है और वो नीचे लटक जाता है इधर बैकी और हंटर उसकी वहां नहीं आप आई हुई होती है और वो काफी डिप्रेस रहने लगी होती है इधर जब वो बाहर से बाहर जा रही होती है तो हम उसके फादर को देखते हैं जो की उसको यह सबसे मूव ऑन करने के लिए कहता है मगर बैकी उसकी बातों को नहीं सुनती और अपने घर चल से बताती है कि वो एक एडवेंचर करने जा रही है जहां पे वो एक रेडियो टावर पे क्लम्बिंग करेगी जो की एक रेगिस्तान में बसा हुआ है और 2000 फिट उचा है इधर हंटर बैकी को भी अपने साथ चलने के लिए कहती है मगर बैकी उसे मना कर देती है क्योंकि व लैन को क्लैम्बिंग बहुत पसंद थी जहां पर हम देखते हैं कि बैकी हंटर के साथ उस एडवेंचर पर निकल पड़ती है जहां पर काफी देडर ड्राइव करने के बाद यह लोग एक होटल पर रुकते हैं और वहां पर डिनर कर रहे होते हैं जहां पर बैकी को पता च चेक आउट करके अपनी जर्नी के लिए निकल परते हैं जहां पर हंटर अपनी गारी में ही व्लॉग को शूट करने लगती है और अपने वीवर्स को पताती है कि वो एक एडवंचर करने जा रही है जहां पर वो एक बहुत बड़े रेगिस्तान में बसे एक रेडियो जाते हैं जहां पर इन्हें गेट दिखता है जिस पर साफ साफ डेंजर्स का पोर्ड लगा हुआ था और वहां पर ताला लगा हुआ था मगर इसको इगनॉर करके यह लोग अपनी गार को वहीं पर खड़ी करती है और पैदली उस टावर के पास पहुंच जाती है और पास चलने के ले कहती है मगर हंटर उसके डर को दूर करने के ले कहती है और दोनों लोग सेप्टी वायर बान के उस टावर पे चड़ना शुरू कर देती है जब यह लोग थोड़ा ओपर चड़ती है तो हम देखते हैं कि उस सीड़ी से अब नेट बोल्ड निकलने लगे ह क्योंकि वो इतनी पुरानी सीड़ी होती है और काफी सालों से उसकी रिपेरिंग भी नहीं होती है इधर जब बैकी एक सीड़ी की हैंडल को पकड़ती है तो वो तूट जाता है जिससे वो काफी डर जाती है मगर फिर भी वो उपर चड़ती रहती है अब देखते ही देख इधर देखते देखते ये दोनों लोग अठारा सो फिट उपर तक चड़ गई होती हैं और अब बस दो सो फिट और रह गया था लेकिन ये दो सो फिट इनके लिए काफी चैलेंजिंग मोट था जिसे किसी तरह पार करते करते फाइनली ये लोग उस टावर पे पहुंच गई क्ले कहती है जिससे बैकी का डर दूरो जगाँ जहाँ जहाँ पर बैकी उस स्टैन को प्रफॉर्म करती है और हम देखते हैं कि इसके बाद लोगs याद करते हैं जिसके बाद धी दोनों लोगs काफी इमोशनल हो जाते हैं फैनिली ये दोनों लोग decide करती हैं कि अभी नया से नीचे चलना चाहिए जहां पर ये दोनों लोग अपने safety wire को बांगती हैं और वैकी सबसे पहले नीचे उतरती है इधर जैसे ही वो अपने पहले कदम को सीड़ी पर रखती है सीड़ी तूट के नीचे गिर जाती है जहां पे बैकी भी नीचे लटक जाती है मगर सेफटी वायर के बंदे होने की वज़े से वो उस ट्रावर पे लटक जाती है जहां पे हंटर उसे किसी तरह उपर खीच लेती है अब ये दोनों लोग जब नीचे देखती है तो उनको दिखता है कि सीड़ी अब पूरी तरीके से गायब हो चुकी है और इनके नीचे जाने का रास्ता पूरी तरीके से ब्लॉग हो चुका है जिसके बाद ये दोनों लोग अपने फोन को चेक करती है ताकि ये किसी से हेल्प माग सके मगर इनके फोन में नेटवर्ग भी नहीं होता और अब ये दोनों लोग उस टावर पे पूरी तरीके से ट्रैब हो चुकी थी इधर उस टावर पे इन दोनों को एक एमर्जनसी बॉक्स दिखता है जिसे इन लोग ओपन करती है तो इने उसमें से एक दुर्बीन मिलती है और एक फ्लैर गन मिलती है जो कि इनके कोई भी काम की नहीं होती जहां पे हंटर उस दुर्बीन का इस्तमाल करती है और पूरे रेगिस्तान की तरफ देखती है जहां पे उसे दूर दूर तक कोई भी नहीं दिखता अब पूरे रेकिस्तान में कोई ना देखने के कारण इने किसी ना किसी तरीके से तो वहाँ से निकलना था तो हंटर एक आइडिया निकालती है और अपने सोसल मीडिया पे वो एक मैसेज टाइप करती है जिसमें वो हेल्प लिखती है जिसके बाद वो अपने फोन को सेप्टी वायर से बनती है और फोन को नीचे ले जाती है शायद फोन नीचे जाएगा तो फोन में नेटवर्क आ जाए और उसका मैसेज सोसल मीडिया पे अपलोड हो जाए और कोई ना कोई उनकी मदद करने के तो आही जाएगा मगर ऐसा कुछ भी नहीं होता है और हंटर का ये आइडिया फेल हो जाता है जिसके थोड़ी दिर बार हंटर फिर से दुर्बीम का इस्तमाल करती है और चारों तरफ देखने लगती है अब इन दोनों को नीचे एक आदमी दिखाई देता है जो की फोन पे बात कर रहा होता है जहां ये दोनों लोग उसको आवाज लगाती है मगर 2000 फिट उपर से इनकी आवाज नीचे आना तो इन पॉसिबल था जहां पे बैकी एक आईडिया लगाती है और अपने दोनों जूतों को उतारके वो उस आदमी के तरफ फेकती है शायद वो जूते की आवाज से उन दोनों को देख ले मगर ऐसा कुछ भी नहीं होता है और वो आदमी वहाँ से चला जाता है जहां पे हंटर देखती है कि उस आदमी के साथ दो और लोग है और वो लोग एक वैन के अंदर पार्टी करने के ले आये हुए है जहां हंटर बैकी से कहती है कि हमें रात होने का वेट करना चाहिए और जैसे ही रात होगी हम फिलेर गन को स्काई की तरफ शूट कर देंगे जिसे ये लोग हमें देख लेंगे जहां देखते ही देखते ही रात हो जाती है और जैसे ही रात होती है बैकी उस गन को लेके स्काई की तरफ शूट कर देती है जहां से उस गन से लाइट निकलती है और वो आदमी उने देख लेते हैं इधर हंटर और बैकी को लगता है कि शायद अब उनकी मदद हो गई है और ये लोग उने बचा लेंगे मगर वो लोग ऐसा कुछ भी नहीं करते हैं यहां ये लोग हंटर की कार को लेते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं इधर वो आदमी इन दोनों की लाज छोप थी जो की वहाँ से जा चुके थे जिसके बाद ये दोनों लोग काफी डिप्रेस हो गई थी इधर हंटर को भी ये रिलाइस हो गया था कि उसने अपनी जान के साथ सथ बैकी की जान को भी खत्रे में डाल दिया है अब देखते ही देखते सुबा हो गई थी और बैकी के हाला तब काफी खराब हो चुकी थी तो हंटर ये डिसाइड करती है कि वो नीचे जाएगी और अपने बैक को लेके उपर आएगी जिसमें खाने के लिए खाना और पीने के लिए पानी होता है जहां पे हंटर अपने सेफटी बैर को बानती है और किसी तरीके से धीरे धीरे करके वो नीचे जाती है जहां पे वो अपने बैक को उठाने ही वाली थी मगर उसका हाथ बैक की तरफ नहीं पहुच पाता जहां पे वो अपने सेफटी वायर को हटाती है और उस पे लटक जाती है और किसी तरीके से वो डिस्क पे कूट के अपने बैक को पा लेती है जिसके बाद वो पहले खुद पानी पीती है फिर उस बैग को सेफटी वायर से बान के बैकी की तरफ भेज देती है जहां पे बैग मिल जाने के बाद अब हंटर भी उस सेफटी वायर से धीरे धीरे उपर आती है मगर गलती से हंटर का हाथ उस सेफटी वायर से छूट जाता है और वो नीचे गिनने इवाली होती है कि बैकी उसे किसी ना किसी तरीके से बचा लेती है क्योंकि एक बार वो अपने हैजबेंट को खोच चुकी है और वो अपनी बैस फ्रेंट को नहीं खोना जाती थी जहां पे वो उपर उसे खीच लेती है जिसके बाद ये दोनों लोग आपस में बात करती है अब देखते ही देखते ही वहाँ पे रात हो चुकी थी और इधर जब बैकी सो रही थी तो उसे बहुत भयानक सपना आता है जिसमें वो देखती है कि जब हंटर नीचे बैग लेने गई थी तो उसकी डिस्क पे ही गिरके मौत हो गई थी जिसके बाद बैकी काफी डरके उठती है और उसे पता चलता है कि ये तो बस एक भयानक सपना था जहां पे अब वहां का मौसम काफी खराब होने लगा था और इन दोनों का वहां पे सवाइब करना और भी ज़्यादा मुश्किल हो गया था अब बैकी हंटर से कहती है कि अब वो अपने फोन पे मैसिस को टाइप करेगी और हंटर के दूसरे पैर के जूते में फोन को डाल के नीचे फेक देगी अब कहानी में बहुत बड़ा ट्विश्ट आता है और हमें पता चलता है जब हंटर का हाथ सेफटी वायर से चूटा था और वो जब नीचे गिरी थी तो उसकी डिस्पेई गिर के मौत हो चुकी थी जिसके बाद से बैकी हंटर को अपने साथ बस इमेजिन कर रहे थी अब अपनी बेस्ट फ्रेंड को खोने के बाद बैकी और भी ज़्यादा डिप्रेस हो जाती है और वहीं पे ही चुपचा बैटी रहती है अब बैकी को अपनी जान बचा दी थी तो वो किसी तरीके से उस सेटी वाईर से नीचे आती है और जहांपे हंटर की डेड बौडी पड़ी पड़ी थी वो वहीं पे कूच जाती है इधर वो अपने डैट को मैसेज गरती है कि वो इस टावर पे बुरी तरीके से फस चुकी है जहां पे वो इस बार अपने फोन को हंटर की डेड बॉड़ी के अंदर डालती है और हंटर की डेड बॉड़ी को नीचे फेक दीती है इधर जैसे ही हंटर की डेड बॉड़ी नीचे गिरती है वो मैसेज उसके फादर के पास पहुंच जाता है जिसके बाद उसका फादर देरी ना करते हुए सीधा पुलिस वालों को लेके वहाँ पहुंच जाता है और हम देखते हैं कि उन पुलिस वालों ने बैकी की जान को बचा लिया था और back की पूरी तरीके से safe थी इधर वो अपने फादर से मिलके काफी रोने लगती है और अपने फादर को वहाँ पे हुई पूरी कहानी के बारे में बताती है जहाँ देखते ही देखते ही यह movie खतम हो जाती है तो guys I hope आपको इस movie का explanation अच्छा लगा होगा अगर आपको इस मूवी का एक्स्प्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा अब तक के लिए थैंक यू